पंद्रा जून दो पहर दो बजे गलवान घाटी हिमालाई की उचाईयों पर भारतिय सीमा का एक सुधूर वीरान इलाका कॉर्पल एहमद बेस को खबर देते हैं कि फॉवर्ट पोस्ट से जंडा नदारत है सर्थ देखें वहाँ और भी है परवतों पर उस दिन पॉजी कमांडोस अकेले नहीं थे दुश्मन सैनिकों ने गिर्पे पत्थनों की आज लेकर पॉजी यूनिट पर भवा बोल दिया स्कोर्ट फॉजी की पिट्रूल थी टीम को जिस आखरी विरोधी का सामना करना पड़ा फोथे भूस खलन से किरे पत्थर और चट्टा और अंधेरा चा गया छे घंटे बाद जब लेटनेंट सिंगी आख खुली तो उनका सर चक्रा रहा था पहाड से हुई पत्थरों की उस बोचार से खरोचों और घावों के साथ उनके सर पर भी चोटाई थी एहमद, धिलो, रवी फिर भी उनकी हालत उन दोनों फौजी भाईयों से बैतर थी जो उनके पास बर्फ में शहीद हो चुके थे कम से कम वो जिन्दा तो थे भारतिय सेना बिना लड़े कभी हार नहीं मानती और फौजी कभी पीछे नहीं हटता ये लड़ाई ऐसे खत नहीं होगी मैं ऐसा होने ही नहीं दूँगा बहादुरी, भाईचारे और भारत के लिए फौजी जहां एक घुष पैठिया होता है वहां और भी होते हैं चीबब प्रोवी बेटी। कॉर्परल तुम कहा हो मैं अपनी टीम को ढून लूगा और फिर हम इन बिहुदा लोगों को वापस घर भेज़ देंगे अभी तक मेरे फौजीयों का कुछ अता पता नहीं अभी तक मेरे फौजीयों का कुछ अता पता नहीं का कुछ पता नहीं कर दो कर दो कर दो और गुस पैठी है, यह यहां क्या कर रहे हैं? मैंने जितना सोचा था हालात उससे कहीं ज्यादा बुरे हैं। तो हो जाए। देक और कर, यह कोई आम बॉर्डर पेट्रोल तो नहीं है। चल तो्ड़ मैं बुरे हो झालाता बॉर्डर मैं। झाल झाल करेंगा झाले टारी अजाने के लिए देट हैं और पॉक टूब नखने लिए लिए टो बड़ देट हैं युझ यू यू लाओा टे लिए यू लाओाने में के टूब तूर यू एान यू फिसे लिए बेल तुम कायरों ने मेरे आदमियों को कहां छिपा रखा है कायरों तुम हमेशा तो नहीं भाग सकते हैं कि अजया रखा है कि अजया कि अजया रखाई बेंगा तुम कायरों प्रूँ झाल झाल